नमस्कार, gharelu nuskhe Maa Ke चैनल में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे हड्डियों की कमजोरी की। जब हमारी हड्डियों में कट-कट की आवाज आने लगती है या हड्डियां दर्द करने लगती हैं, हमें लगता है हड्डियां कमजोर हो गई हैं, कहीं ना कहीं हमें बदन में कमजोरी महसूस होने लगती है, स्किन डल पड़ जाती है, बाल कमजोर हो जाते हैं, दांतों में दर्द रहने लगता है, तो ये सारी चीजें इंडिकेट करती हैं कि हमारी बॉडी में कैल्शियम कम है। अगर कैल्शियम कम होने लगता है बढ़ती उम्र के साथ, आजकल तो बच्चों को या बड़ों को किसी को भी कहूँ तो खाने के लिए वो चीजें नहीं प्राप्त होती जिनमें कि अधिक कैल्शियम होता है। तो अगर हम कुछ उसके लिए बाजार के सप्लीमेंट ना लें और एक घरेलू हम ऐसा नुस्खा तैयार करें जिसको कि आप प्रतिदिन बहुत आसानी से पूरे घर के सदस्य कोई भी छोटे से लेके बड़ा तक अगर लेगा तो शरीर की ये सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। तो आज की video में बताने जा रही हूँ ऐसा ही एक जबरदस्त नुस्खा। तो चलिए झटपट video प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। हम बात कर रहे हैं हड्डियों की कमजोरी की। जब हड्डियों में कमजोरी आ जाती है तो आपको हर वक्त अनईजी फील होता है, आपको ये लगता है कि मेरी हड्डियां अब कमजोर होने लगी, हड्डियों में कैल्शियम की कमी होने लगती है। तो हम क्या चीज ऐसी अपने खाने में शामिल करें? देखो, रसोई से संबंधित सारी चीजें, कोई डिब्बाबंद चीज नहीं, कोई किसी भी प्रकार का सप्लीमेंट नहीं, आपको घर में ही ऐसी चीज तैयार करनी है जो कि आपको भी मैं बताती हूँ तो आप ये कहेंगे अरे वाह बस ये, और आप उसको उसका असर आपको दिखाई देगा। करना क्या है आपको, भीगे हुए बादाम खाने का आप सबको फायदे पता है कि अगर केवल चार या पांच बादाम भीगे हुए खा लिए जाते हैं मॉर्निंग में, रात को भिगो और सुबह छिलका उतार के खा लो, तो वो विटामिन ए का, कैल्शियम का, विटामिन ई का जबरदस्त स्रोत है। तो वो तो बादाम हमारे टाइम में भी हमारी मम्मी हमको भीगे हुए बादाम खिलाती थी, दिमाग तेज हो जाएगा, आंखों की रोशनी तेज हो जाएगी, स्किन ग्लो करेगी, बाल नहीं टूटेंगे और ताकत बनी रहेगी। तो भीगे हुए बादाम के फायदे तो आप लोग जानते ही हैं और बहुत लोग खाते भी होंगे और नहीं खाते तो शामिल कर लेना। लेकिन मैं जो जबरदस्त उपाय बता रही हूँ वो ये बता रही हूँ कि आपकी हड्डियों को मजबूत हम किस प्रकार करें, आपकी बॉडी में से कैल्शियम की कमी को कैसे दूर करें। आपको लेने हैं तिल, सफेद तिल जो हम लोग मिठाई में यूज करते हैं। तिल हम लोग घर में बहुत तरह से यूज करते हैं, तिल के लड्डू बनाते हैं, तिल बुग्गे बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, बाजार से भी लाते हैं। तो आपको तिल बहुत आसानी से बाजार में मिल जाते हैं, तो आप तिल लेकर आइए। आपको क्या करना है, उन तिल को आप अपनी क्वांटिटी कितने भी हिसाब से, जैसे आपके घर में मान लो चार लोग हैं और आपको लगता है ये तो बहुत जबरदस्त नुस्खा है, अगर सभी ले ले तो भी कोई बुराई नहीं है, ताकत ही ताकत है। मैं बताती हूँ कि अगर एक चम्मच तिल आप प्रतिदिन खाते हैं तो हंड्रेड एम एल कैल्शियम आपको डायरेक्ट मिलता है। इतना जबरदस्त स्रोत है जो तिल है। तो आपको क्या करना है कि आप तिल ले आइए, ले आइए, मान लिया आप ढाई सौ ग्राम तिल ले आए बाजार से, आप उनको हल्का हल्का गर्म पानी में रोस्ट कर लीजिए, बिल्कुल हल्के हाथ से डिम गैस पे रोस्ट करेंगे ना तो वो ब्राउन ब्राउन हो जाएंगे। बस उनको ढक लीजिए, उतार लीजिए गैस से। जब थोड़े थोड़े वो ठंडे हो जाए तो सिर्फ मिक्सी में एक राउंड चलाना है। अगर आपने एक से दूसरा राउंड चला दिया तो वो क्या होगा कि वो उनमें से तेल निकल आता है।
तिल के अंदर तेल बहुत है और तिल का तेल कितना फ़ायदेमंद है शरीर के अंदर, जो हड्डियों में कट कट की आवाज़ आती है ना, सूख जाती है हड्डियाँ, सबको हील करता है। तो वो अगर आप ज़्यादा पीस देंगे ना तो वो चिपक सा जाता है। तो इसलिए ज़्यादा नहीं, बस एक दो राउंड चलाइए और फिर उसके बाद आप उसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए। फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप रखो, फ्रिज में रखो या नहीं रखो, कोई ज़रूरत नहीं है। कांच के शीशे में रखो तो ज़्यादा अच्छा है। उसे आपने तैयार कर, बस केवल ये चीज़ें आपको तैयार करनी है। उसके बाद क्या करना है, प्रतिदिन एक गिलास गुनगुना दूध लीजिए और एक चम्मच वो पाउडर तिल का जो हमने तैयार किया है, और वो खाकर और आप दूध पी लीजिए। सुबह पी लीजिए, रात को पी लीजिए, जब भी आपको सुविधा, खुद भी पी लीजिए, बच्चों को भी दे दीजिए, अपने बुज़ुर्गों को भी दे दीजिए। इससे ज़्यादा रामबाण कोई चीज़ हो नहीं सकती और तिल उतना महँगा भी नहीं आता, बहुत सस्ता आता है। और उस हिसाब से कि जितनी आप कैल्शियम की गोलियाँ खा चुके, विटामिन डी की गोलियाँ खा ली आपने, कितनी दवाइयाँ कर ली लेकिन आराम नहीं हो रहा, कोई बात नहीं है कि gharelu nuskha भी तो करके देखो। मेरी माँ के समय का, मेरी दादी के समय का, हड्डियाँ मज़बूत होंगी, आपको स्वयं स्वयं परिवर्तन दिखाई देगा, आपको स्वयं लगेगा मेरी बॉडी में चेंज आ रहा है दस से पंद्रह दिन में। क्योंकि हड्डियों की जो आपकी काफी समय से है दिक्कत, वो एकदम तो आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन अंदर से जब हीलिंग होनी शुरू होगी तो आपको दिखाई देगा कि हाँ कुछ तो चेंज है। और वो सब आपकी बॉडी में ही तो जा रहा है ना, तिल आपकी बॉडी में जा रहा है, vitamin E, calcium, vitamin A, कितनी सारी जिंक है उसके अंदर, ये सारी चीजें आपकी बॉडी में ही तो जा रही हैं। और खाने की चीजें, और नुकसान तो उसका रत्ती भर भी नहीं, चाहे गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, किसी भी मौसम में खाइए। क्योंकि दिल तिल को मैं बताती हूँ, अगर हम कच्चा तिल डायरेक्ट खाते हैं तो वो हमारे यहाँ पर डाइजेस्ट नहीं होता, मतलब एज it is निकल जाता है। लेकिन इसलिए तिल को भूनना जरूरी है और उसको थोड़ा सा पीसना जरूरी है, जिसका उसका पाउडर बन जाए, फिर उसको आप खाइए, वो ताकत देगा, जबरदस्त हड्डियों को ताकत देगा। जरूर आजमा कर देखना ये एक नुस्खा। तो आशा करती हूँ ये video आपको बहुत ही लाभ देगी और आपको बहुत अच्छी भी लगेगी। मिलती हूँ एक और महत्वपूर्ण video के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे इस प्रकार के अनेकों नुस्खे आपको मिलते रहे। अगर किसी प्रकार का नुस्खा, किसी परेशानी का, किसी शारीरिक दिक्कत का आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, उसके ऊपर आपको video जरूर मिलेगी। Thank you.